सीतापुर के निभौरा गांव के हालात में दिखाता हूं। आप देख सकते हैं गांव में शारदा नहर का पानी किस तरह से लगातार पूरे वेग के साथ में प्रवेश कर रहा है। किसी तरह से यहां जो लोग हैं उनको बचाने का सिलसिला जारी है। दिखाऊंगा मैं मेरे दाईं ओर किस तरह से जो मवेशी हैं उनको ट्रैक्टर ट्रॉली में रखा गया है कि इनकी जान बच सके, सुरक्षित रह सकें। और सामने की ओर आप देखेंगे चूंकि घरों में पानी भर चुका है, ऐसे में जो घर में मौजूद लोग हैं उन्होंने छत की शरण दी है, छत पर बैठे हैं, डरे सहमे लोग हैं। कब ये वहाँ से निकल पाएंगे ये सोचा जा रहा है, क्योंकि बहुत ही तेज वेग से पानी लगातार गांवों में भर रहा है। अभी तक अभी तक ऐसी कोई भी आ, सूरत नहीं बन पाई है कि ये पानी रुक सके। लगातार पिछले कई घंटों से कुछ यही हालात है। पीएससी के लोग आए हुए हैं राहत बचाव करने। क्या स्थिति गांव की है, कहां कहां आप लोग गए हैं?
सर गांव में अंदर हमारी टीम के आठ लोग हैं, जिसमें पाँच लोग अंदर हैं सर, तीन लोग हम बाहर हैं। रस्सी के माध्यम से आधे गांव को लगभग बाहर किया जा चुका है, आधा गांव अभी अंदर है, उसे निकालने का प्रयास किया जा रहा है।
आप लोग कई घंटों से पिछले काम कर रहे हैं, हमें ये बताएं कि पानी का जो स्तर है वो क्या ऊपर जाता जा रहा है?
हाँ सर, अब लगातार बढ़ता जा रहा है पानी का स्तर, पिछले दो घंटे से और अधिक बढ़ा है सर।
दो घंटे से पानी का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। देखिए किस तरह से मवेशी जो हैं वो परेशान हैं, इस पानी के बीच में फंसे हुए हैं, इनको बचाने के प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन दिक्कतें बहुत हो रही हैं, परेशानियां पेश हो रही हैं, चूँकि कई गाँव में इस तरह के हालात हो चुके हैं। लगातार पानी का जो स्तर है वो बढ़ता जा रहा है। यहाँ राजस्व विभाग की टीमें भी आई हुई हैं। आप लोग राजस्व विभाग की टीमों से हैं, कितनी टीमें आपकी यहाँ पर काम कर रही हैं?
यहाँ पर दो टीमें काम कर रही हैं, दो टीमें काम, दो टीमों में छः लोग हैं।
दो टीमों में कितने लोग हुए? छह लोग हैं राजस्व विभाग के जो यहाँ जूझ रहे हैं इन लोगों को बचाने के लिए, मवेशियों को बचाने के लिए कोशिशें लगातार जारी हैं। क्या स्थिति है अभी गांव की, आप लोग कहाँ किन किन गांव में गए?
अभी यही लोधरा गाँव है, यहीं पे लोग कुछ लोग फंसे हुए हैं, कुछ लोगों को निकाला गया है, कुछ लोग अभी निकलने को तैयार ही नहीं है, बोले कि हम घर में सुरक्षित हैं। तो प्रयास किया जा रहा है, जो लोग बाहर आ रहे हैं उनको निकाला जा रहा है।
जो लोग बाहर आना चाहते हैं उन्हें निकालने की कोशिश लगातार राजस्व विभाग की टीमें भी कर रही हैं, लेकिन लेकिन देखिए स्थिति क्या है कि लगातार जो प्रवाह है शारदा नहर के जल का वो बहुत तेज होता चला जा रहा है, पानी गांवों में भरता चला जा रहा है और कमोबेश यही हालात ऐसे लगभग एक दर्जन से ज़्यादा गांवों की है। ये देखिए ग्रामीण इलाकों, ग्रामीण ग्रामीणों की एक कार है जो इस वक्त आप देख सकते हैं पानी में पूरी तरह फंस गई है। राहत सामग्री बांटने का काम हो रहा है लेकिन नाकाफ़ी है, क्योंकि बहुत दिक्कतें पेश आ रही हैं। बहुत तेज़ पानी का प्रवाह, सामने देखिए कुछ बच्चों को भी लेकर के बाहर आया जा रहा है। कोशिश की जा रही है कि जो लोग गांव में फंसे हुए हैं उनको सकुशल सुरक्षित बाहर किया जा सके और इसके प्रयास लगातार जारी हैं। चूँकि पानी का प्रवाह बहुत तेज़ है, इस कारण से परेशानियां पेश आ रही हैं राहत और बचाव के कार्य में। कैमरामैन प्रेम सिंह के साथ Sanjay Tripathi, ABP news, Sitapur.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.